हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल anoop study में। आज हम लोग शुरू करेंगे जो है कि नाभिकीय ऊर्जा जो है आपकी क्या होती है और इसमें जो है कि नाभिकीय ऊर्जा कितने प्रकार की होती हैं, सब कुछ हम लोग इसमें देखेंगे। और इसी वीडियो में जो है कि आपको इम्पोर्टेंट जो है फार्मूला आपको बताया जाएगा, जो अर्ध आयु है यानी कि अर्ध आयु काल जो है आपको फाइंड करना होगा, तो कैसे आप लोग जो है कि उन्हें फाइंड करेंगे और मैं फार्मूला जो है कि स्टेप बाय स्टेप सभी का जो है कि बता दूंगा लास्ट में, यानी कि लास्ट वीडियो में मैं आपको जो है कि इंपॉर्टेंट फार्मूला बताएं, बताऊंगा। जो अभ्यास आपका शुरू किया जाएगा तो कुछ प्रश्नों का सोल्यूशन उस फार्मूले पर आपका किया जाएगा, तो उन फार्मूलों को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो इस, अ, वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे, पहले शुरू करेंगे नाभिकीय ऊर्जा। क्या? नाभिकीय ऊर्जा। ध्यान दीजिएगा, पहले आपको देखना है नाभिकीय ऊर्जा। नाभिकीय ऊर्जा क्या? नाभिकीय ऊर्जा। तो नाभिकीय ऊर्जा दो प्रकार की होती है। नाभिकीय ऊर्जा कितने प्रकार की? दो प्रकार की। और नाभिकीय ऊर्जा किसे कहते हैं पहले वो समझ लीजिए। परमाणु के नाभिक में उपस्थित जो ऊर्जा होती है ना, परमाणु के नाभिक में उपस्थित जो ऊर्जा होती है उसे हम लोग परमाणु का नाभिक कहते हैं, ठीक है। परमाणु के नाभिक में उपस्थित जो ऊर्जा होती है उसे हम लोग कहते हैं क्या? नाभिकीय ऊर्जा। क्या कहते हैं? नाभिकीय ऊर्जा। यानी कि यह ऊर्जा जो है, यानी कि यह जो ऊर्जा आपको, कौन ऊर्जा? नाभिकीय जो ऊर्जा है नाभिकीय अभिक्रिया से प्राप्त होती है। नाभिकीय ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? नाभिकीय अभिक्रिया से प्राप्त होती है। देखिए मैं स्टेप बाय स्टेप जो है परिभाषा भी आपको मैं लिख दे रहा हूँ, आप जो है कि स्टेप बाय स्टेप फार्मूला भी, सॉरी परिभाषा भी आप लोग लिख लेंगे, लिख करके याद कर लेंगे ताकि आपका क्या क्या होता है। देखिए पहला इसमें होता है नाभिकीय ऊर्जा। नाभिकीय ऊर्जा हो गया। नाभिकीय ऊर्जा दो प्रकार की होती है। नाभिकीय ऊर्जा कितने प्रकार की? दो प्रकार की। पहला होता है नाभिकीय संलयन। क्या होता है? नाभिकीय संलयन। और ये पहला हो गया नाभिकीय संलयन। दूसरा होता है नाभिकीय विखंडन। नाभिकीय विखंडन, ठीक है। संलयन का मतलब यह होता है कि जो कुछ परमाणु जो होंगे ना, यानी कि, एक से अधिक परमाणु मिल करके जो है कि एक परमाणु, यानी कि एक बड़ा परमाणु का जब निर्माण करेंगे तो वह आपका संलयन में होगा। और नाभिकीय विखंडन का मतलब यह होगा कि जो नाभिक है, परमाणु का जो नाभिक है वह टूट करके अलग-अलग भागों में विभाजित होने लगता है, यानी एक से अधिक भाग, यानी कि एक परमाणु मान लीजिए टूट करके कई परमाणु का निर्माण किया, सॉरी एक जो है परमाणु के नाभिक जो है कि टूट करके यदि उसमें से कई जो है परमाणु का नाभिक का निर्माण यदि करता है तो वह होता है क्या? नाभिकीय विखंडन। यानी कि परमाणु का नाभिक का विखंडन, यानी कि विखंडन माने क्या? अलगाव, यानी कि टूट जाना। क्या हो जाना? टूट जाना, ठीक है ना। चलिए तो स्टेप बाय स्टेप मैं सब चीज समझा देता हूँ। अब चलिए आपको पहले मैं बता रहा हूँ नाभिकीय ऊर्जा क्या होती है। अब देखिए यहां पर लिख देते हैं कि परमाणु के नाभिक में, परमाणु के नाभिक में नाभिक में उपस्थित उपस्थित ऊर्जा को ऊर्जा को नाभिकीय ऊर्जा क्या कहते हैं? नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं। यानी कि परमाणु के नाभिक में जो उपस्थित ऊर्जा होती है, यानी परमाणु के नाभिक में उपस्थित ऊर्जा को ही क्या कहते हैं? परमाणु सॉरी, उपस्थित ऊर्जा को ही कहते हैं नाभिकीय ऊर्जा। क्या कहते हैं? नाभिकीय ऊर्जा। और यह ऊर्जा, यह ऊर्जा कौन ऊर्जा? नाभिकीय ऊर्जा जो है, नाभिकीय, नाभिकीय, यह जो ऊर्जा है नाभिकीय अभिक्रिया से प्राप्त होती है। नाभिकीय कौन ऊर्जा? यह जो ऊर्जा है नाभिकीय अभिक्रिया, यहां पर सही से लिख लें, नाभिकीय अभिक्रिया से प्राप्त होती है, प्राप्त होती है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, हम आप लोगों को पता है फ्रेंड्स कि ये जो आपका परमाणु है, ये क्या है? परमाणु। और जो ये परमाणु है, परमाणु के नाभिक में आपको पता है ना कौन कौन उपस्थित हो। ये जो है परमाणु का नाभिक हो गया, इसमें आपके उपस्थित होते हैं प्रोटॉन और क्या, न्यूट्रॉन। और जो इलेक्ट्रॉन होता है परमाणु के नाभिक के, सॉरी, परमाणु के बाहरी कक्षा में चारों तरफ क्या लगाता रहता है? चक्कर लगाता रहता है। यानी परमाणु के जो नाभिक होता है उसमें न्यूट्रॉन और क्या होते हैं? प्रोटॉन होते हैं। क्या होते हैं? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन पाया जाता है किसमें? परमाणु के नाभिक में। तो आप जो है नाभिकीय ऊर्जा किसे कहते हैं? आपका परिभाषा हो जाएगा कि परमाणु के नाभिक में उपस्थित ऊर्जा को ही हम लोग नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं। और जो ये नाभिकीय ऊर्जा उत्पन्न होती है, यह ऊर्जा नाभिकीय अभिक्रिया से, जो ये नाभिक है, परमाणु का नाभिक है, इसमें जो न्यूट्रॉन प्रोटॉन की जो क्रिया होती है उन्हीं के द्वारा जो है यह जो है नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त होती है। ठीक है, ये चीजें समझ में आई कि नाभिकीय ऊर्जा किसे कहते हैं और किसके द्वारा ये उत्पन्न होती है। ठीक है, चलिए तो यहां पर ये चीजें समझ में आ गई। अब चलते हैं, नाभिकीय ऊर्जा हो गया, इसके बाद नाभिकीय संलयन समझिए। नाभिकीय क्या संलयन क्या होता है उसको मैं अच्छी तरह से समझा देता हूं। अब मैं इसको हटा रहा हूं। नंबर एक, पहला हेडिंग होगा नाभिकीय संलयन। तो नाभिकीय संलयन क्या होता है समझ लीजिए, स्टेप बाय स्टेप आप समझते चलिए। ठीक है, और यदि वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को शेयर अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा जरूर कर दीजिएगा। ये चीज़ें समझ में आई कि नाभिकीय ऊर्जा कहाँ पर होती है, ठीक है, और किन के द्वारा ये उत्पन्न होती है। आगे बढ़ते हैं, नाभिकीय संलयन। अगला है नाभिकीय संलयन।
नाभिकीय संलयन। चलिए, तो इसका परिभाषा क्या है? जब दो या दो से अधिक हल्के नाभिक किसी अभिक्रिया से संकलित होकर एक भारी नाभिक का निर्माण करते हैं। जैसे मान लीजिए, सपोज that मैं ले लेता हूं, दो ये हल्का नाभिक है, ठीक है, मान लीजिए दो या क्या तीन भी ले सकते हैं। ये जो है हल्के कुछ नाभिक हैं, ये टूटे हुए हैं कई भागों में, और ये जो नाभिक हैं यह मिल करके एक बड़ा नाभिक का जो है कि निर्माण यदि करते हैं, ठीक है, भारी, ये भारी आप बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, भारी, यानी कि ये जो छोटे छोटे जो नाभिक, ये, ये जो छोटे छोटे जो नाभिक हैं, हल्के जो छोटे छोटे नाभिक हैं, यह एक साथ मिल करके बड़े नाभिक का क्या कर दिए, निर्माण कर दिए। तो ये आपका कहलाएगा क्या, संलयन में। यानी कि जो छोटे छोटे भाग थे, छोटे छोटे भाग को जोड़ करके यदि एक बड़ा भाग बना दिया जाए तो वह आपका कहलाता है क्या, नाभिकीय संलयन। ठीक है, तो चलिए मैं यहाँ पर परिभाषा भी आपको जो है कि लिख कर दिखा देता हूँ परिभाषा क्या है। ठीक है, चलिए तो देखिए यहाँ पर नाभिकीय संलयन की परिभाषा मैं लिख चुका हूँ। ठीक है, सिर्फ आपको मैं समझा दे रहा हूँ। कहीं जब दो या दो से अधिक हल्के नाभिक, यानी कि जब दो या दो से अधिक, यानी कि दो या हल्के नाभिक हो या दो से अधिक, यहाँ पर मैं एक एग्जाम्पल आपको बता चुका हूँ। हल्के नाभिक जो है, नाभिक किसी अभिक्रिया में अभिक्रिया से संकलित होकर एक भारी नाभिक का निर्माण करते हैं। जैसे मैं एग्जाम्पल की तरह, एग्जाम्पल तौर बताऊं, मान लीजिए ये दो आपके हल्के क्या है, नाभिक हो गए, और ये जो नाभिक मिलकर के एक बड़े नाभिक का जब निर्माण करते हैं, यानी समाहित होकर, यानी कि एक एकजुट, यानी एक दूसरे में क्या हो जाते हैं, मिल करके एक बड़ा जब नाभिक का निर्माण कर लेते हैं तो उसे कहते हैं क्या, नाभिकीय संलयन। क्या कहते हैं, नाभिकीय संलयन। अब ध्यान दीजिएगा, जब भी ये निर्माण करते हैं एक दूसरे के साथ मिल करके, तो यह जो है कि बहुत बड़ी, बहुत ज़्यादा जो है कि ऊर्जा क्या करते हैं, मुक्त करते हैं, बहुत ज़्यादा अपने अंदर से ऊर्जा क्या करते हैं, मुक्त करते हैं। तो यहाँ पर ये आपका परिभाषा लिखा गया है कि जब दो या दो से अधिक हल्के नाभि, हल्के नाभि किसी अभिक्रिया से संकलित होकर एक भारी जो है कि नाभि का निर्माण करते हैं, ना या नाभि जो है कि एक भारी नाभि बनाते हैं, तो इस अभिक्रिया से, यानी कि जो आपकी अभिक्रिया हो रही है, इससे जो है कि एक अपार, यानी बहुत बड़ी ऊर्जा जो है कि क्या होती है, मुक्त होती है। इसे हम लोग कहते हैं क्या, नाभिकीय संलयन कहते हैं। और बिल्कुल इसी का उल्टा, बिल्कुल इसी का क्या उल्टा जो है नाभिकीय विखंडन है। इसमें जो है कि मिलाप होता है, यानी कि यह एक दूसरे से मिल जाते हैं। आप विखंडन की बात करते हैं तो वह एक दूसरे से क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। ठीक है, चलिए एग्जाम्पल के तौर पर मान लेते हैं यह हीलियम है वन और यहाँ पर टू है प्लस हीलियम वन और क्या टू, और ये जो मिलते हैं ना, सॉरी हाइड्रोजन है, हीलियम नहीं हाइड्रोजन है, तो ये आपके जो मिलते हैं ना, तो यह बनाते हैं क्या, टू एच ई, यानी कि हीलियम। ये क्या है, हीलियम।
हीलियम और ये क्या फोर, यानी कि हीलियम का परमाणु क्रमांक दो हो जाएगा और इसका भार जो है चार। अब प्लस इसी में निकलती है क्या, इसमें से ऊर्जा निकलती है। क्या निकलती है? ऊर्जा। यानी कि ऊर्जा कैसी ऊर्जा होती है? अपार ऊर्जा। अपार ऊर्जा यानी बहुत ज्यादा ऊर्जा निकलती है, जो कि ऊर्जा आपकी होती है वन यानी कि सत्रह दशमलव छः एम ई वी यानी कि मेगा वोल्ट। अब ये बताइए सत्रह दशमलव छः जो मेगा वोल्ट होता है, अब समझ जाइए कि वह कितनी ऊर्जा ज़्यादा होती है, ठीक है। यानी कि ये आपकी क्या है, ऊर्जा है। ये क्या है, ऊर्जा है, जो बहुत ज़्यादा आपकी ऊर्जा निकलती है। और ये है आपका क्या, हीलियम। यानी कि हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन जब मिलते हैं तो ये दो हाइड्रोजन मिलने के बाद जो है कि आपका एक हीलियम जो है कि जो है कि हीलियम बनाते हैं, और अपार इसमें से ऊर्जा भी निकलती है, जो आपकी ऊर्जा बहुत ज़्यादा होती है, सत्रह दशमलव छः मेगा वोल्ट आपकी यह ऊर्जा होती है, ठीक है। तो ये आपका रहा एग्जाम्पल, यानी कि नाभिकीय संलयन का ये क्या रहा, एग्जाम्पल रहा। अच्छी तरह से आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। और हाँ, वास्तव में आपको समझ में आया है तो एक बार इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो ये आपकी ऊर्जा हुई, ये जो है आपका नाभिकीय संलयन है। सिर्फ ये समझिए कि नाभिकीय संलयन में जो होता है ना, जो छोटे-छोटे परमाणु के जो नाभिक होते हैं विखंडित यदि रहते हैं तो वह एक दूसरे से मिल करके एक बड़ा नाभिक का क्या कर देते हैं, निर्माण कर देते हैं, ठीक है। या कोई भी आप जो है छोटे-छोटे टुकड़े लेते हैं, उन टुकड़ों को मिला करके एक बड़ा जो है कि टुकड़े का आप निर्माण कर देते हैं, तो वही आपका क्या कहलाता है, नाभिकीय संलयन, यानी कि छोटे-छोटे से मिल करके वह बड़ा क्या हुआ है, बना हुआ है, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं, ये तो नाभिकीय संलयन हो गया। अब नाभिकीय विखंडन की, तो इसमें तो आपका मिलाप हो रहा था ना, देखिए मिल करके एक बड़ा बना रहे थे, और जो बड़ा होगा अब टूट करके वह किसमें जाएंगे, छोटे छोटे में, और उसमें जब वह भी टूटेगा तो वह भी जो है कि ऊर्जा उत्पन्न करेगा। इतना कंफर्म है आपको ना। चलिए अब यहाँ पर थोड़ा मैं समझा देता हूँ एक चीज, प्लाज्मा। क्या प्लाज्मा क्या है, ध्यान दीजिएगा। प्लाज्मा जो वो होता है जो टूटने के बाद, यानी कि यहाँ पर मैं लिखा हूँ जिस ताप पर नाभिकीय संलयन अभिक्रियाएं होती हैं। अब देखिएगा, किसी को भी तोड़ने के लिए उसे जो है कि हीट करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है, हीट, यानी ताप देना पड़ता है। तो इसमें भी क्या होता है कि जिस ताप पर नाभिकीय अभिक्रियाएं होती हैं, यानी कि जिस ताप पर जो है कि नाभिकीय का, यानी कि, आ, जो है कि जिस ताप पर नाभिकीय टूटता है, यानी कि नाभिकीय का क्या संलयन यानी कि अलगाव होता है, वह अभिक्रियाएं होती है। यानी कि जिस ताप पर नाभिकीय संलयन अभिक्रिया होती है, ताप तो देना ही पड़ेगा, टूटेगा तो। तो यहाँ पर देखिए, जिस ताप पर नाभिकीय संलयन अभिक्रियाएं होती हैं उस ताप पर परमाणु के सभी इलेक्ट्रॉन अपने अपने परमाणुओं से अलग होकर फैल जाते हैं। अब ये ध्यान दीजिएगा, किसी भी लोहे को गर्म किया जाता है, गर्म करके जब उसको पीटा जाता है तो क्या होने लगता है, फैलने लगता है। क्या होने लगता है, फैलने लगता है। वही सेम प्रक्रिया इसमें भी होती है। करीब जब ताप दिया जाता है ना, तो जो आपके इलेक्ट्रॉन होते हैं अपने अपने परमाणुओं से क्या होने लगते हैं, अलग होकर जो है कि वह फैलने लगते हैं। और जब फैलते हैं तो ये जो आपकी प्रक्रिया चलती है, यानी कि नाभिकों तथा मुक्त इलेक्ट्रॉनों का जो मिश्रण आपका शेष रह जाता है, तो उसी को कहा, कहा जाता है क्या, प्लाज्मा। किस, उसी को क्या कहते हैं, प्लाज्मा। यानी कि नाभ, जिस ताप पर नाभिकीय संलयन अभिक्रियाएं होती हैं उस ताप पर परमाणु के सभी इलेक्ट्रॉन अपने अपने परमाणुओं से अलग हो जाते हैं। जब भी हीटिंग हो, हीटिंग होगी ना, वह अपने परमाणु से क्या होंगे, अलग होंगे। जब ताप दिया जाएगा तो वह अलग आपके तुरंत होने लगेंगे। ठीक है, इलेक्ट्रॉन अपने परमाणुओं से अलग होकर फैल जाते हैं। इसके फलस्वरूप नाभिक तथा मुक्त इलेक्ट्रॉन, नाभिक तो आपका हो गया, तथा मुक्त इलेक्ट्रॉन का जो मिश्रण शेष रह जाता है उसमें कुछ जो शेष बचते हैं ना, उसी को कहते हैं क्या, हम लोग प्लाज्मा कहते हैं। जो नाभिक में, जो नाभिक में तथा मुक्त इलेक्ट्रॉन का जो मिश्रण शेष बच जाता है परमाणु में, परमाणु के नाभिक तथा मुक्त, मुक्त इलेक्ट्रॉनों का जो मिश्रण शेष जो बचता है उसी को हम लोग कहते हैं क्या, प्लाज्मा। उसी को क्या कहते हैं, प्लाज्मा। तो प्लाज्मा समझ गए, ठीक है। तो ये रही कुछ बातें रही। तो ये आपका नाभिकीय संलयन रहा। इसके बाद मैं लेकर चलता हूँ आपको नाभिकीय विखंडन पे। किस पे, नाभिकीय जो विखंडन होता है, नाभिकीय विखंडन जो है आपका क्या होता है वो आप समझिए। देखिए तो इसमें कुछ नहीं है। देखिए नाभिकीय विखंडन में क्या है, जब एक बड़ा जो है नाभिक टूट करके जब दो या दो से अधिक जो है कि परमाणुओं में जब बढ़ता है, तो मैं उसका भी परिभाषा यहाँ पर लिख देता हूँ, सेम वही प्रक्रियाएं हैं, ठीक ना। देखिए यहाँ पर मैं बोलकर लिख देता हूं, चलिए देखिए यहाँ पर है आपका नाभिकीय विखंडन। देखिए क्या है, नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय क्या विखंडन। जो नाभिकीय विखंडन होता है उसे जब एक भारी नाभिक दो या दो से अधिक, जब एक भारी नाभिक, भारी नाभिक दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक, जब एक भारी नाभिक दो या दो से अधिक छोटे छोटे भागों में टूट जाता है, अधिक छोटे छोटे भागों में, भागों में टूट जाता है, टूट जाता है, छोटे छोटे भागों में क्या होता है, टूटता है। और जब टूटेगा तो वह भी जो है कि अपार ऊर्जा क्या करेगा, मुक्त करेगा। टूटता है और अपार ऊर्जा मुक्त होती है, और अपार ऊर्जा मुक्त होती है, मुक्त होती है। तो इस अभिक्रिया को क्या कहते हैं, तो इसे विखंडन, तो इस विखंडन को नाभिकीय विखंडन कहते हैं। इस विखंडन को, इस विखंडन को नाभिकीय विखंडन कहते हैं, नाभिकीय विखंडन कहते हैं। क्या कहते हैं, नाभिकीय विखंडन कहते हैं। यानी कि जब एक भारी परमाणु का ना, देखिए उसमें क्या था, छोटे छोटे जो, आ, जो है कि भारी, छोटे छोटे जो परमाणु थे वह एक मिल करके जो है कि पर, आ, जो छोटे छोटे जो है क्या छोटे छोटे जो नाभिक थे वह मिल करके एक बड़े नाभिक का क्या कर रहे थे, निर्माण कर रहे थे। लेकिन इसमें सेम उल्टा, जो एक बड़ा नाभिक होगा ना, एक जो बड़ा नाभिक जो होगा, बड़ा नाभिक जो एक बड़ा नाभिक होगा वह टूट करके यानी एक से अधिक जो एक छोटे छोटे भागों में जब विखंडित होता है तो वह भी एक ऊर्जा उत्पन्न करता है। ध्यान दीजिएगा, वह भी जो है कि अपने अंदर से क्या करता है, ऊर्जा को मुक्त करता है। तो विखंडन होने के बाद जो आपकी प्रक्रिया होती है वह कहलाती है नाभिकीय विखंडन। क्या कहलाती है, नाभिकीय विखंडन। यानी कि जो यह प्रक्रिया चलती है उसी को हम लोग कहते हैं क्या, नाभिकीय विखंडन। जैसे ये आपका बड़ा कोई जो है कि नाभिक हो गया, अब यह टूट करके छोटे छोटे नाभिक में क्या हुआ, बट गया, तो ये आपका कहलाएगा क्या, नाभिकीय विखंडन। यानी कि नाभिक का क्या अलगाव, नाभिक का क्या अलगाव, यानी कि वह छोटे छोटे भागों में क्या होता है, बट जाता है। ठीक है, या एक और या जो है कि परिभाषा मैं लिख देता हूँ, जो भी परिभाषा आपको आसान पड़े वही परिभाषा आप लोग याद कर लेंगे। ठीक है, चलिए, तो ये आपको इजी है तो यही, आ, ये आप याद रख, रख लेंगे, या अथवा में कर दे रहा हूँ, अथवा में दूसरा क्या है, देखिए वह प्रक्रिया जिसमें एक भारी नाभिक, ध्यान दीजिएगा, वह प्रक्रिया जिसमें एक भारी नाभिक, एक भारी नाभिक, ठीक है, यानी कि वह प्रक्रिया जिसमें एक भारी नाभिक दो छोटे असमान नाभिकों में टूट जाता है, भारी नाभिक दो छोटे असमान नाभिकों में नाभिकों में टूट जाता है, टूट जाता है, क्या होता है, टूट जाता है तथा अपार ऊर्जा मुक्त होती है, तथा अपार ऊर्जा क्या होती है, मुक्त होती है, तथा अपार ऊर्जा मुक्त होती है या उत्पन्न कर लीजिएगा, ठीक है, अपार ऊर्जा उत्पन्न होती है, उत्पन्न होती है। तो इस प्रकार की प्रक्रिया को उत्पन्न होती है, तो इस प्रक्रिया को, इस प्रक्रिया को नाभिकीय विखंडन क्या कहते हैं, नाभिकीय विखंडन कहते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि देखिए जो भी आपका नाभिक टूटेगा ना, जो भी आपका नाभिक टूटेगा तो ये जरूरी नहीं कि सभी जो नाभिक टूट करके अलग अलग हो रहे हैं वो सभी समान हो, जरूरी नहीं है, वह असमान भाग कोई छोटा कोई बड़ा भी हो सकता है, ठीक ना, ये मत समझिएगा कि सभी बराबर होते हैं, ठीक ना। यानी कि वह प्रक्रिया जिसमें एक भारी नाभिक छोटे, दो छोटे या दो से अधिक भी हो सकता है, जरूरी नहीं कि दो ही हो, दो से अधिक भी हो सकता है, दो छोटे असमान नाभिकों में टूट जाता है और ऊर्जा क्या करता है, उत्पन्न करने लगता है। तो इस प्रक्रिया को जो कहते हैं हम लोग क्या कहते हैं, नाभिकीय विखंडन कहते हैं। क्या कहते हैं, नाभिकीय विखंडन। तो ये आप जो है नाभिकीय विखंडन समझ गए। अब यहाँ पर हम एग्जाम्पल जो है कि आपको दे देते हैं, इस एग्जाम्पल को याद रखिएगा। जैसे यूरेनियम है, क्या है, यूरेनियम, यूरेनियम ये पच्चीस है, सॉरी बानवे, बानवे, और इसका जो भार है 235, आप प्लस यहाँ पर जीरो न्यूट्रॉन वन, और ये जब आपके टूटते हैं, टूटने के बाद आपके क्या बनाएंगे, बेरियम यानी कि छप्पन हो जाता है। इसके बाद एक सौ उनतालीस प्लस, देखिए क्या मिल रहा है तो क्या बन रहा है, ठीक है, इसको याद रखिएगा, के आर यानी कि आपका क्रिप्टॉन है छत्तीस, कितना छत्तीस, और ये क्या चौरानवे, छत्तीस और चौरानवे plus neutron three zero N one, ये क्या है, न्यूट्रॉन है, न्यूट्रॉन। आप प्लस जो है अपने अंदर से क्या उत्पन्न करेगी, ये ऊर्जा भी उत्पन्न करेगी। क्या उत्पन्न करेगी, ऊर्जा भी जो है कि उत्पन्न करती है। तो ये न्यूट्रॉन हो गया, ये आपका क्रिप्टॉन हो गया, ये क्या हो गया, क्रिप्टॉन हो गया, और ये आपका क्या है, बेरियम है, क्या है, बेरियम है, ठीक है, बेरियम है। और ये आपको पता ही है, ये तो न्यूट्रॉन है, न्यूट्रॉन, और ये आपका क्या है, यूरेनियम, ठीक है, यानी कि ये चीजें आप लोग या जो है कि हमेशा याद रखिए। एग्जाम्पल के तौर पे जो नाभिकीय विखंडन होगा, नाभिकीय विखंडन यूरेनियम न्यूट्रॉन जब यह टूटते हैं तो टूट करके आपका बेरियम होता है, क्रिप्टॉन और न्यूट्रॉन और प्लस क्या निकलता है, ऊर्जा। ये एग्जाम्पल के तौर पे आप लोग ये याद रखिएगा, ठीक है। तो यानी कि ये आपको दे दिया जाए, नाभिकीय विखंडन में आपको इतना दे दिया जाए कि यह जो है टूटने के बाद क्या क्या बनाएंगे, तो आप तुरंत ये याद रखिएगा, टूटने के बाद जो है आपके ये ये बनाते हैं, ठीक है। तो ये कुछ जो है कि नाभिकीय विखंडन रहा और नाभिकीय संलयन भी आप समझ लिए, और जो दो आपकी परिभाषा बताई गई हैं दोनों परिभाषा को आप लोग याद रख सकते हैं या एक ही परिभाषा आप लोग याद रख सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी, ठीक है। चलिए इसके बाद कुछ जो है कि फार्मूला हम बता देते हैं जिस पे प्रश्नों का सॉल्यूशन किया जाएगा, वो इंपॉर्टेंट फार्मूले होंगे, आप उन्हें याद रखिएगा, ठीक है। और शेष जो आपके फार्मूले होंगे जब प्रश्न आएगा उस टाइप का तो मैं वहाँ पे बता दूंगा आपको, ठीक है। चलिए तो इसको मैं हटा देता हूँ। और हाँ, वीडियो आपको अच्छा लग रहा है ना, तो मेरे प्रिय छात्रों वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, और हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और इस, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर जो है कि कर दीजिएगा अपने दोस्तों में। चलिए देखिए, मैं जितना जानता हूँ ना, आपको मेरा यही प्रयास रहता है कि मैं आपको अच्छी तरह से जितना मैं जानता हूँ आपको मैं अच्छी तरह से समझा सकूँ, ठीक है। तो जितना मैं जानता हूँ आपको मैं बता देता हूँ, ठीक। चलिए इसके बाद फार्मूला क्या क्या है, फार्मूला में मैं लिख कर उसके बाद सिर्फ मैं समझा देता हूँ, ठीक है ना। चलिए देखिए यहाँ पर जो बात करेंगे, यानी कि किसी तत्व से यदि एक अल्फा कण निकलता है या एक बीटा कण निकलता है तो उसमें से जो है कि कितना कितना संख्या आपकी होंगी। ध्यान दीजिएगा, मैं एग्जाम्पल के द्वारा ही बताऊंगा ताकि आपको बिल्कुल जो है कंफ्यूजन आपका दूर हो जाए। देखिए कह रहे कि निकलने वाले अल्फा कणों की संख्या, यदि किसी भी तत्व में से यदि अल्फा कण निकल रहे हैं, बीटा कण निकल रहे हैं, तो उनकी संख्या जो है आपकी कितनी होगी और ये क्या बना रहे हैं। ध्यान दीजिएगा, आपको क्या यदि निकलने वाले अल्फा कणों की संख्या चाहिए तो आपको द्रव्यमान संख्या में परिवर्तन चाहिए, यानी कि पहले जो है तत्व क्या था उसके बाद जो है कि तत्व आपका क्या बन गया। अब यहाँ पर बात करते हैं निकलने वाले बीटा कणों की संख्या यदि पता करना हो तो दो गुणे चाहिए उत्सर्जित अल्फा कण, यानी कि अल्फा कण जो है कितने आपके हो रहे हैं, यानी कि अल्फा कणों की संख्या कितनी है, माइनस जो है परमाणु क्रमांक में कमी, यानी कि परमाणु क्रमांक में कितने की कमी हो रही है। तो ध्यान दीजिएगा, हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं, एक एग्जाम्पल ले रहे हैं। जो थोरियम है, क्या है, थोरियम जो है नब्बे है और ये आपका दो सौ चौंतीस है, और ये जो थोरियम है इनमें से अल्फा कण बीटा कण निकले हैं, तो आपको बताना है कि जब ये बना रहे हैं पोलिनियम, क्या बना रहे हैं, पोलिनियम जब बना रहे हैं तो पोलिनियम का आपका हो जा रहा है चौरासी और जो है क्रमांक आपका दो सौ अठारह, सॉरी द्रव्यमान दो सौ अठारह। यहाँ पर देखिए जो थोरियम था, थोरियम जो है बना, थोरियम जो है ये, थोरियम जो है इसमें से देखिए ध्यान दीजिएगा, ये नब्बे था थोरियम, ये द्रव्यमान संख्या जब आपका दो सौ चौंतीस था, इसके बाद ये टूट कर बना पीओ पोलोनियम, इसके बाद चौरासी हो गया, ये कितना हो गया जो है कि 218। अब आपको ये पता करना है कि इसमें जो है अल्फा कणों की संख्या कितनी थी, अल्फा कणों की संख्या कितनी है, यानी अल्फा कणों की संख्या निकालना है और इसमें निकालना है बीटा कणों की क्या संख्या। ठीक है, तो बस कुछ नहीं करना है, बहुत सिंपल है, ध्यान दीजिएगा, बस फार्मूले पे रखिए। यहां पर निकालना है क्या, अल्फा कणों की संख्या, अल्फा कणों की कणों की संख्या। ठीक है, तो जब आप अल्फा कणों की संख्या निकालेंगे तो आपको क्या चाहिए, द्रव्यमान संख्या चाहिए। क्या चाहिए, द्रव्यमान संख्या, यानी परमाणु भार में कमी नहीं, परमा द्रव्यमान संख्या में परिवर्तन, यानी द्रव्यमान संख्या में कितने का परिवर्तन हो रहा है। ध्यान दीजिए कैसे निकालेंगे, तो द्रव्यमान संख्या में परिवर्तन, यानी कि पहले द्रव्यमान संख्या दो सौ चौंतीस था, अब परिवर्तन हो गया 218 हो गया, परिवर्तन होकर के अब बाटा में क्या चार, यानी कि द्रव्यमान संख्या में परिवर्तन, यानी द्रव्यमान संख्या में कितने का परिवर्तन हो रहा है। तो परिवर्तन निकालने के लिए क्या करेंगे, बड़े वाले द्रव्यमान संख्या में छोटे वाले द्रव्यमान संख्या को क्या करेंगे, घटा देंगे, तो आपका परिवर्तन निकल जाएगा। तो आपका यह हो जाएगा, देखिए कितना हो रहा है, ये छः हो जाएगा और ये एक हो जाएगा और ये कट गया, बाटा में कितना चार, चार चौको सोलह, यानी चार हुआ, यानी कि जो अल्फा कणों की संख्या कितनी होगी, चार हो जाएगी। ठीक है, अल्फा कणों की संख्या निकाल लिए। अब यहां पर बात करते हैं बीटा कणों की संख्या। बीटा ऐसे हिंदी में लिख लेंगे, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं भाई। बीटा कणों की संख्या, तो जब आप बीटा कणों की संख्या निकालोगे ना तो होता है क्या, दो गुणे उत्सर्जित अल्फा कण, अल्फा कण कितने उत्सर्जित हो रहे थे, चार गो, कितने आए हैं अल्फा कणों की संख्या कितनी, चार, तो यहां पर हो जाएगा चार माइनस परमाणु संख्या, परमाणु क्रमांक में कमी, परमाणु क्रमांक में कितनी कमी हो रही है ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर परमाणु क्रमांक नब्बे है और ये कितना हो गया, चौरासी हो गया, तो नब्बे माइनस क्या कर दीजिए, चौरासी, डायरेक्ट आप हल करके निकाल सकते हैं, रख सकते हैं डायरेक्ट मान भी। ठीक है, चार दूनी के आठ हो जाएगा माइनस, अब नब्बे में से चौरासी घटा दीजिए तो कितना हो जाएगा, छः, बराबर कितना हुआ, दो, यानी कि अल्फा कणों की संख्या जो है आप कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। क्या ये समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, यानी कि अल्फा कणों की संख्या दो हो जाएगी और द्रव्यमान जो सॉरी अल्फा कणों की संख्या जो है आपकी चार हो जाएगी और बीटा कणों की संख्या आपकी कितनी, दो हो जाएगी। तो ये आपका एग्जाम्पल रहा, उम्मीद है कि आपको अच्छी तरह से ये एग्जाम्पल समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए इसी इस जो है फार्मूले को आप लोग याद रखिएगा, जब प्रश्नों का सोल्यूशन हम कराएंगे तो आपका ये फार्मूला उसमें जरूर आएगा। ठीक है, तो चलिए ये आपका रहा, यानी अल्फा कण चार हैं और बीटा कणों की संख्या कितनी है, दो, किसमें, इनमें।
समझ में आई बात? चलिए, तो ये सब चीज़ें, ये फार्मूला आपके दो हैं, इन फार्मूलों को याद रखिएगा। अब मैं आपको आगे लेकर चलता हूँ अर्ध आयु काल, यानी अर्ध आयु काल जो इसके पिछले वाले वीडियो में मैं कुछ एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताया गया था, तो वही है फिर अर्ध आयु काल। इसमें फार्मूला भी हम बता देंगे ताकि अर्ध आयु काल निकालने वाला जब भी आपका प्रश्न आएगा ना तो आप तुरंत फाइंड कर सकते हैं। और जो है मैं एक एग्जाम्पल बता दूंगा ताकि आपको दिक्कत ना हो कोई भी प्रश्नों का सोल्यूशन करने में, ठीक है। चलिए, तो इसके बाद ये चीज़ें समझ में आए, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारे साथ इसी, इसी तरह से जुड़े रहिएगा। तो ये आपकी, आपको जो है ये सब चीज़ें समझ में आ गई ना, बस कुछ नहीं करना है, आप कुछ और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं समझने के लिए, ठीक ना, ऐसे ही। तो ये सब फार्मूला आप लोग याद रखिएगा। अब आगे मैं बढ़ता हूँ, देखिए अगला जो है प्रोसेस क्या होगा, ध्यान से आप समझते रहिए, स्टेप बाय स्टेप सभी चीज़ें मैं समझा रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर बात करते हैं अर्ध आयु काल। अर्ध आयु काल का मतलब क्या हुआ, कोई जो है परमाणु होगा और यदि टूट कर को वह आधा हो जाता है ना, तो वह आपका किस में आता है, अर्ध आयु काल। देखिए आधा होना चाहिए, कोई भी समय हो लेकिन उसमें जो है आपका कितना होना चाहिए, आधा आपका होना चाहिए। जो पहले वाले जो है कि वीडियो में मैं बता चुका हूं कि अर्ध आयु जो है वहां पर एग्जाम्पल द्वारा हम समझाए थे, और यदि आप देखे होंगे तो वहां पर समझ में आपको आया होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए परिभाषा भी लिखा गया है, परिभाषा याद कर लेंगे आप लोग। यदि रेडियो एक्टिव जो तत्व है द्रव्यमान की आधी मात्रा के विघटित होने में जितना समय लगता है उस उसे उस तत्व का क्या कहते हैं, अर्ध आयु काल कहते हैं। जैसे मान लीजिए इसमें आपके क्या है, इसमें आपके जो है चार परमाणु हो या दस परमाणु, कितने परमाणु हैं, दस परमाणु हैं, कितना हुआ चार चार आठ दो दस, दस परमाणु है। और दस परमाणु का आधा होने में जितना समय लगेगा, दस परमाणु का आधा होने में जितना समय लगेगा ना, वही आपका क्या कहलाएगा, अर्ध आयु काल कहलाएगा। यानी मान लीजिए इसमें दस है, ये टी समय में जो है कि आधा हो जा रहा है ना, तो अर्ध आयु काल का बताएंगे कितना आप लोग कहेंगे कि सर अर्ध आयु काल जो है आपका कितना है, टी है। यानी जितना भी समय उसमें लगे, जितना आधा होने में समय लगेगा वही आपका अर्ध आयु काल। जैसे यहाँ पर पाँच हो गया तो पाँच का तो आधा हो नहीं सकता ना, पाँच का आधा जैसे पाँच बटा में दो आप करेंगे तो पॉइंट में जाएगा ना। यानी कि मान लीजिए इसमें सपोज छः गो हो जाए और छः गो का आधा जैसे मान लीजिए दो से अर्ध आयु काल जो है जैसे मान लीजिए दो हो, कितना हो दो, यानी कि दो से दो समय जो अर्ध आयु काल जैसे मान लीजिए दो, दो नहीं कुछ और ले लीजिए, जैसे मान लीजिए के हो, अर्ध आयु काल कितनी हो के, के समय में जो है कि आपका जैसे मान लीजिए आपका छः था तो कितना हो गया तीन, तो जितने समय में वह आधा हो जाएगा ना वही आपका क्या कहलाएगा, अर्ध आयु काल। अब ध्यान दीजिए इसका आधा ये हुआ, अब इसका आधा होना चाहिए ना कि इसका आधा ये होगा, ठीक ना। आधा करेंगे तो इसका ना आधा होगा ना कि जो है कि दस का आधा तो तीन कभी हो नहीं सकता है, या इसमें आप कर दीजिए कितना बारह, देखिए बारह का आधा कितना चार चार आठ चार तीन, बारह का आधा आपको कितना होगा छः हो गया, छः का आधा कितना हो गया तीन। तो इसका जो आधा अर्धक होने में जितना समय आपका लगता है वही आपका कहलाता है क्या, अर्ध आयु काल, ठीक है। देखिए अर्ध आयु काल समझ गए। और अर्ध आयु काल को हम इंडिकेट करते हैं टी यानी कि वन बाई टू में, टी वन बाई टू यानी कि ऐसे हम लोग लिखेंगे तो वह अर्ध आयु काल को इंडिकेट करता है। यहाँ पर बात करते हैं अर्ध आयु काल टी यानी कि वन बाई टू है, पदार्थ की प्रारंभिक मात्रा को एन जीरो से इंडिकेट करेंगे, जितनी पदार्थ की जो है प्रारंभिक मात्रा होगी वह एन जीरो होगा, और जो शेष मात्रा जितने समय में वह शेष मात्रा बचेगा वह आपका कैपिटल एन होता है। उनमें आपका संबंध होता है, ध्यान दीजिएगा, एन बराबर होता है एन जीरो गुणे एक बटा में दो का घात कितना एन, ये आपका इसके लिए है। और यदि पूरा समय यदि आपको फाइंड करना चाहते हैं आप कितना टोटल आपका समय लगा है, तो टी बराबर हो जाएगा अर्ध आयु काल और गुणे क्या एन, जहां पर सब चाहिए आपके दो फार्मूले, एक ये फार्मूला एक ये फार्मूला, दोनों फार्मूले को आप लोग याद रखिएगा। और यहाँ पर जहां अर्ध आयु कालों की संख्या कैपिटल एन, ये जो है कैपिटल सॉरी स्मॉल एन जो है अर्ध आयु कालों की संख्या है। और यहाँ पर बात करते हैं पदार्थ की प्रारंभिक मात्रा, यानी कि स्टार्टिंग में जो पदार्थ की मात्रा होगी वह एन जीरो होगा, यानी एन जीरो से इंडिकेट करेंगे, और पदार्थ की जो शेष मात्रा होगी वह कैपिटल एन आपका होगा। ये कंफर्म है, ये चीजें आपको समझ में आई ना। इसके बाद एग्जाम्पल समझ लीजिए, एक एग्जाम्पल मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पर जो है कि हम एक एग्जाम्पल लिए हैं जो कि आपको अच्छी तरह समझ में आने वाला है, और इस एग्जाम्पल का आप लोग याद रखिएगा, जब भी प्रश्नों का हम सोल्यूशन कराएंगे उसमें जो आपके इस टाइप के प्रश्न आएंगे तो हम लोग ऐसे ही सोल्यूशन करेंगे। और देखिए स्टेप बाय स्टेप फार्मूला आप लोग याद रखिएगा, किसको क्या कहते हैं। देखिए थोड़ा इसमें अंतर है आपका, इन चीज़ों को एक ही मत समझ लीजिएगा। ये संख्या है जो एन है, अर्ध आयु कालों की क्या है संख्या है जो स्मॉल एन होती है, और जो अर्ध आयु काल होगा वह टी होगा, यानी कि वन बाई टू जो है वह अर्ध आयु काल होगा। ठीक है, संख्या और काल में अंतर है, यानी कि आप लोग एक ही को समझ लेंगे। चलिए तो इसका हम सोल्यूशन कराते हैं। देखिए क्या दे रखा है, करे किसी रेडियो एक्टिव तत्व का अर्ध आयु काल, अर्ध आयु काल दिया है तो अर्ध आयु काल दिया है तो आप तुरंत समझ जाएंगे कि सर ये दिया है टी वन बाई टू का वैल्यू दिया है कितना, पांच वर्ष। ठीक है, अब आगे दे रहा है कि पदार्थ की 10 ग्राम मात्रा कितने समय में 25 ग्राम रह जाएगी। पदार्थ की सॉरी 10 ग्राम नहीं 100 ग्राम मात्रा जो है कितने समय में 25 ग्राम रह जाएगी। अब देखिए स्टार्टिंग का जो मात्रा है पदार्थ की, स्टार्टिंग वाली पदार्थ की मात्रा कितनी है, यानी कि प्रारंभ में पदार्थ की मात्रा जो होती है एन जीरो, लेकिन इसमें प्रारंभ में जो मात्रा दी गई है 100 दिया गया है ना, तो एन जीरो बराबर कितना, ध्यान दीजिएगा एन जीरो का मान कितना दे रखा है 100 ग्राम। ठीक है, इसके बाद आगे क्या दे रखा है, जब बाद में जो पदार्थ की मात्रा बच रही है वह कैपिटल एन होता है ना, तो शेष मात्रा जो बच रही है वह कैपिटल एन बराबर कितना हो जाएगा 25 ग्राम। तो आपसे पूछ रहा है कितने समय में, यानी कैपिटल टी आपसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है कैपिटल टी, यानी कि 100 ग्राम से जो है कि 25 ग्राम होने में उसको कितना समय लगेगा। आपको निकालना है क्या, कैपिटल टी, जो कि आपका पूरा क्या है समय, यहाँ पर लिखा गया है कैपिटल टी को हम लोग पूर्ण समय कहते हैं। ठीक है, तो ये कोई दिक्कत नहीं है, स्टेप बाय स्टेप आपको समझ में आता रहेगा। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर कैसे करेंगे, एन ये फार्मूला है ना, बस फार्मूले के अनुसार हम लोग रख देंगे। तो हर हाल में यदि हम लोग स्मॉल एन निकाल ले तो आसानी से जो है कि हम लोग स्मॉल एन निकाल ले तो आसानी से जो है कि हम लोग पूरा समय निकाल सकते हैं ना। चलिए देखिएगा, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए कैपिटल एन, यहाँ पर मैं अब इसको हटा देता हूँ, आप स्टेप बाय स्टेप याद रखिएगा सभी चीज़ों को। तो ये आपका है स्मॉल एन है ना, तो स्मॉल एन को मैं हटाता हूँ, सभी को मैं हटा देता हूँ अब, ठीक है, ताकि यहीं पर हम मान रख करके बस सोल्यूशन करते हैं, ताकि समझ में आ जाए आपको क्या प्रोसेस आपका चला है। देखिए कैपिटल एन चाहिए तो कैपिटल एन कितना है भाई, पच्चीस है, ठीक है, बाटा सॉरी बाटा में रहने दीजिए, चाहिए ऐसे स्टेप बाय स्टेप समझ। एन जीरो का मान कितना है, सौ गुणे one by two power N. N आपको देखिए यही एन का मान यदि निकाल लेंगे तो आपका अर्धकाल का पता है, अर्धकाल पता है, अर्ध आयु काल पता है पाँच, तो बस एन का मान निकाल के मल्टीप्लाई कर देंगे तो पता चल जाएगा कितना समय आपका लगेगा। देखिए तो यहाँ पर आपका हो जाएगा, ये गुणांक है, गुणांक हटाएंगे तो ये हो जाएगा पच्चीस बटा में कितना मेरे प्रिय छात्रों, सौ, बराबर यह हो जाएगा एक बटा में कितना, दो का पावर एन। पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, यानी कि यह हो गया एक बटा में चार बराबर हो जाएगा एक बटा में टू के सर पे कितना एन। अब यहाँ पर एक बटा में चार को क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं एक बटा में दो के सर पे दो लिख सकते हैं, बराबर वन बाई क्या टू के सर पे एन। देखिए इसका आधार बराबर है तो घातों की तुलना कर दीजिए, वन बाई टू ये भी है, वन बाई टू ये भी है, तो घातों की तुलना कर दीजिए, और घातों की तुलना करेंगे तो एन बराबर कितना निकला, एन। अर्ध आयु कालों की संख्या, कालों की संख्या कितनी हो गई, दो हो गई। अब आपसे पूछा है टोटल समय, तो बस टोटल समय इसमें रख दीजिए, तो टी बराबर होता है टी बाई टू, यानी अर्ध आयु काल कितनी है, पाँच है, और अर्ध आयु कालों की संख्या कितनी है, दो, तो पाँच दूनी कितना हो जाएगा, दस। यानी कि जो आपका होगा, यानी कि कितना वर्ष होगा भाई, दस वर्ष लगेगा। कितना वर्ष, दस वर्ष, यानी कि दस सौ ग्राम जो मात्रा है, सौ ग्राम मात्रा को जो है कि पच्चीस ग्राम तो होने में जो है कितना समय लगेगा आपका, जो है कि दस वर्ष का समय लगेगा। ये चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप समझ में आ गई होंगी, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर ऐसे नहीं आप कर पाते हैं तो आपको बस कुछ नहीं करना है। ये सौ ग्राम है ना, और सौ ग्राम को देखिए पाँच वर्ष, अर्धवायु काल पाँच है, सौ ग्राम जो है पाँच वर्ष में आधा होगा, यानी पचास हो जाएगा, ठीक है। ऐसे भी आप समझ सकते हैं, ऐसे ट्रिक द्वारा आप हल कर सकते हैं तुरंत। सौ ग्राम है, पाँच वर्ष में आधा हो रहा है, फिर ये पचास जो है अगले पाँच वर्ष में आधा हो जाएगा, यानी कितना हो जाएगा पच्चीस। तो वही कह रहा है कि सौ से पच्चीस ग्राम होने में कितना समय टोटल लगा, ये पाँच वर्ष ये है, पाँच वर्ष ये है, पाँच पाँच कितना वर्ष हो गया, दस वर्ष, यानी डायरेक्ट आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, कितना हो गया दस वर्ष। और ज़्यादा आपको दिक्कत है तो इस फार्मूले पर भी आप ऐसे निकाल सकते हैं, और नहीं है तो ऐसे भी आप लोग निकाल सकते हैं। एक और देखिए, जैसे मान लीजिए अर्ध आयु काल जो है किसी का 20 दे दिया, अर्ध आयु काल कितना दे दिया? 20। अब यदि मान लीजिए यहाँ पर जो है कि 200 ग्राम था, कोई पदार्थ है 200 ग्राम है, और इस 200 ग्राम का यदि आधा होने में, आज देखिए ये रेडियो एक्टिव तत्व मान लेते हैं जिसका अर्ध आयु काल कितना हो गया? 20 वर्ष हो गया। अब यह जो है 200 ग्राम का था, अब करे कितने समय आपका 25 ग्राम हो जाएगा, कितने समय बाद जो है आपका 25 ग्राम हो जाएगा, टोटल आपसे समय पूछा है तो बस कुछ नहीं, नहीं है तो यही ट्रिक लगा दीजिए तुरंत फटाक से। अब देखिए 200 था, 200 देखिए 20 वर्ष में आधा होगा तो यानी कि आपका 100 रह जाएगा। फिर ये जो 100 है अगले 20 वर्ष में आधा होगा तो 50 हो जाएगा, लेकिन हम लोग को चाहिए कितना, 25 ग्राम पे जाना है। फिर ये 50 जो है आधा होगा, दो बीस वर्ष में आधा होगा तो कितना हो जाएगा, 25। ठीक है, तो वही ना पूछ रहा था कि यानी कि 200 ग्राम जो है 25 ग्राम होने में टोटल कितना समय लगेगा, यानी कि 20, 20 40, 20 नहीं है 60, कितना वर्ष का समय लगेगा, 60 वर्ष का। यह है आपका अर्धायु काल। ये नहीं समझ में आता है तुरंत आप जो है इस पर करेंगे तो आपका सेम आंसर फाइंड होगा। कंफर्म है। चलिए तो इस पर हम लोग जो है कि देख लेते हैं एक बार, वास्तव में आता है नहीं, 25 और ये आपका कितना है 200 है ना, यानी कि एन जीरो आपका कितना हो गया 200 हो गया, वर्ष कितना हो गया आपका 20। समझ में आया? चलिए कोई दिक्कत नहीं है, सेम प्रोसेस आपका वैसे ही। और फिर ये हो जाएगा आप क्या 25 बटा में कितना हो जाएगा 200 होगा कि नहीं होगा, ठीक है। अब कटा दीजिए, पच्चीस चौको सौ यानी पच्चीस बटे दो सौ, तो ये आपका हो जाएगा एक बटा में कितना होगा मेरे प्रिय छात्रों आठ बराबर एक बटा में दो का घात एन। एक बटा में आठ को क्या लिख सकते हैं, एक बटा के सर पे कितना, एक बटा दो के सर पे तीन, एक बटा में आठ हो जाएगा, ठीक है। तो एन बराबर कितना हो जाएगा आप तीन। बस कुछ नहीं, अर्धआयु काल पता है कितना था, बीस वर्ष था ना, और नंबर यानी अर्धआयु कालों की संख्या कितनी हो गई तीन, तो यह हो जाएगा बीस तेईस साठ वर्ष, ठीक है। और आपको इजी पड़ रहा होगा ये, ठीक है, तो आप फटाक से आंसर मारिएगा वो, ठीक है। दोनों पे आप हल कर सकते हैं, या तो इस पे हल कीजिए या तो इस पे हल कीजिए, दोनों पे आंसर सेम आएगा। तो उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों जो भी मैं इस वीडियो में जो है कि बेसिक चीज़ें पढ़ाया हूँ और जो जो है कि स्टेप बाय स्टेप आपको एग्जाम्पल भी बताया गया है, तो अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो है कि हमारे साथ जुड़ जाइएगा और बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।